Hello guys, welcome back to my channel Examination Warm-up. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं BARC plant operator NRB के लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर। तो आज हम डील करने जा रहे हैं जीके के साथ। तो देखते हैं जीके में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके तरफ बढ़ते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, Who has been appointed as the 48th Chief Justice of India? तो 48th Chief Justice of India किसे अपॉइंट किया गया है? तो ऑप्शन में चेक करते हैं, तो ऑप्शन में B is a right answer. Nuthalapati Venkata Ramana को 48th Chief Justice of India appoint किया गया। और कौन अपॉइंट करता है? तो प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं चीफ जस्टिस को। इजी। तो इसके पहले तो फॉर्मर सीजीआई कौन था? तो former CJI was Sharad Arvind Bobde. He was the former CJI of India. इसके पहले सब 47 था, तो 46 कौन था? ऐसा भी क्वेश्चन पूछा रहेगा, तो मैं सारा डिटेल्स दे दिया, एक बार गो थ्रू करके चले जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, which place is called the Scotland of East? तो स्कॉटलैंड ऑफ ईस्ट किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन में देखते हैं, तो ऑप्शन में A is a right answer. Shillong को कहा जाता है स्कॉटलैंड ऑफ ईस्ट। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके लैंडस्केप के कारण था। मेजॉरिटी ऑफ इसका लैंडस्केप कैसा रहता है? सेम स्कॉटलैंड जैसा दिखता है, इसके लिए इसे कहा जाता है Scotland of East. Easy. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, the Binghamton Cup is related to which of the following sport? तो बिंगटन कप किसके साथ रिलेट होता है? तो ऑप्शन में चेक करते हैं, तो ऑप्शन में B is a right answer, hockey के साथ रिलेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, the first sultan of Delhi to issue regular currency and declare Delhi as the capital of his empire was. तो ऑप्शन में चेक करते हैं, तो ऑप्शन में D is a right answer, Iltutmish. तो Iltutmish was a third ruler of a slave dynasty. तो who was the founder of the slave dynasty? तो स्लेव डायनेस्टी का founder Qutubuddin Aibak was the founder of slave dynasty. इसके बाद इल्तुतमिश के बाद उसकी बेटी ने रूल किया है, उसका नाम है Razia Sultan. She was the only one and the last woman who have ruled over Delhi. Easy, ये याद रखना, मैंने सब इंपॉर्टेंस पॉइंट दिया है, ये भी इसमें से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। इजी, तो मेरा ऑप्शन क्या आ जाएगा, D is a right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, the India's biggest floating solar power plant to come up in which state? क्या बोला है, तो इंडिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट कौन से स्टेट में आ रहा है? तो ऑप्शन में चेक कर लेते हैं, तो ऑप्शन में A is a right answer. तो A Telangana is a right answer. तो तेलंगाना का थोड़ा सा फीचर्स पढ़ लेते हैं। तेलंगाना, तेलंगाना स्टेट है, तेलंगाना का कैपिटल क्या है? हैदराबाद है। तेलंगाना का सीएम कौन है? के सी राव। तेलंगाना का गवर्नर कौन है? टी सुंदरराजन। एंड तेलंगाना फॉर्म कब हुआ था? सेकेंड जून 2014। और तेलंगाना में क्या क्या स्पॉट्स है? तो तेलंगाना में चार मीनार है, हैदराबाद सिटी है, वलंगर फोर्ट है एंड सो ऑन। इसमें से भी कोई ना कोई क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। इजी, तो ये भी एक बार पढ़ लेना।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, Who is the author of the book Manohar Parrikar Brilliant Mind Simple Life? तो इसका ऑथर कौन है? तो ऑप्शन में चेक कर लेते हैं। तो option A is a right answer, Nitin A Gokhale is the author of Manohar Parrikar Brilliant Mind Simple Life. यहाँ पे मैंने बहुत सारे बुक्स दे दे दिए हैं और उनका ऑथर भी दे दिया है, ये भी एक बार पढ़ के जाना, इसमें से भी कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, The Jim Corbett National Park is located in which state? क्या पूछा है, the Jim Corbett National Park कौन से स्टेट में लोकेट किया है? तो ऑप्शन में चेक करते हैं। तो option C is a right answer, तो उत्तराखंड। तो Jim Corbett National Park is the first national park in India. It was establish in 1936। कब हुआ था? 1936 ड्यूरिंग अ ब्रिटिश राज। तो उत्तराखंड का कैपिटल क्या है? देहरादून है। उत्तराखंड का सीएम कौन है? पुष्कर सिंह धामी। तो इसके बारे में और डिटेल्स दिया है यहाँ पे क्या क्या होता है, तो ये सब आप पढ़ लेना, इसमें से भी कोई ना कोई क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, the golden fibre refers to which crop? तो गोल्डन फाइबर कौन से क्रॉप को कहा जाता है? तो ऑप्शन में चेक करते हैं। तो ऑप्शन में C is a right answer, jute को गोल्डन फाइबर कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि जूट का कलर भी कैसा होता है, गोल्डन कलर का होता है, इसके लिए इसे गोल्डन फाइबर कहा जाता है। तो मेरे इन, इन, अपने इंडिया में 70 मिल्स है, किसके? जूट के। वो 70 में से 60 मिल्स मेरे सिर्फ बंगाल में ही है। तो इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल्स दे दिया, ये भी पढ़ लेना, इसमें से भी कोई क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, Who is the head of the municipal corporation? तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का हेड कौन होता है? तो ऑप्शन में देखते हैं। तो ऑप्शन में B is a right answer, mayor is the head of the municipal corporation. Question की तरफ बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, Beti Bachao Beti Padhao scheme launch in the year. तो क्या दिया है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम को कौन से साल लागू किया था? तो ऑप्शन में चेक करते हैं। तो ऑप्शन में B is a right answer, 2015 में। और किसने लॉन्च किया था? Prime minister Narendra Modi on 22 जनवरी, 22 जनवरी को 2015 में लॉन्च किया गया था। Easy. Thank you for watching. अगर कोई भी क्वेश्चन में डाउट रहेगा या इसके अलावा कोई क्वेश्चन में आपको डिफिकल्टीज फेस होती रहेगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता देना, I will try to solve it. अगर ये क्वेश्चंस का आपको पीडीएफ चाहिए तो मैंने Telegram channel पे अपलोड कर दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। Bye, take care.